Hello guys, as soon as I became a quasi sage, I was summoned by the Empress के एपिसोड 40 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है टॉप manga explains, उसको भी जाकर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैंने उस पर भी न्यू मांगा स्टार्ट कर दी है। और इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है अपना हीरो वहाँ पर खुद को इतना ज्यादा हील होने के बाद में देख कर कि मैं बिल्कुल सही हो गया हूँ, बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और अपनी बॉडी को चेक करते हुए खुश होकर कहता है, जब तक मैं ज्यादा से ज्यादा यिन एनर्जी को एब्जॉर्ब करता हूँ, मैं थोड़े ही समय में एक संत की अपनी कल्टीवेशन को फिर से हासिल करने में सक्षम हो जाऊंगा। अपने हीरो को ऐसी बातें करते हुए सुनकर जो लुओ वेई होती है वो उसकी तरफ घूर के देखकर उससे कहती है, अरे ओ ठरकी आदमी, तुम जाग जाओ, क्योंकि अभी तुम्हारे पास केवल फोर्थ रिल्म की कल्टीवेशन है और तुम संत होने या ना होने के बारे में कैसे बात कर सकते हो। लुओ वेई की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसकी तरफ उंगली से इशारा करते हुए गुस्सा के कहता है, क्या ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि आपकी कल्टीवेशन बहुत खराब है और जब आपने उसी कल्टीवेशन के दौरान मुझे यहाँ पर सेंटेंस के कॉन्ट्रैक्ट के द्वारा खींचा गया तो मैं भी उसी कल्टीवेशन में फंस गया हूँ। उसकी ये बात सुनने के बाद में लुओ वेई वहाँ पे शॉक्ड होते हुए कहती है, क्या ये क्या बोल रहे हो? और ये कहने के बाद में लुओ वेई अपने हीरो के पास जाकर बहुत ज्यादा गुस्साते हुए उससे कहती है, जो मेरा समनिंग फॉर्मेशन है वो हमारा एक एसेट है जिसे आपके टीचर ने मुझे मतलब लुओ फैमिली वालों को दिया था, तो इस चीज के लिए आप मुझ पर दोष नहीं लगा सकते। और दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है अपना हीरो वहाँ पर उससे लड़ने के लिए बराबर से खड़ा होता है और तभी हमें दिखाया जाता है लुओ वेई को वहाँ पर उसे कुछ हो जाता है और तभी वो कहती है, हम्म ये क्या? और अपने हीरो और लुओ वेई को दोनों को पसीने आ रहे होते हैं। तभी अपना हीरो बोलता है, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। और तभी वहाँ पर कुछ फील करने के साथ में ही दोनों बुरी तरह चिल्लाते हैं, आ नहीं ये नहीं हो सकता। और तभी लुओ वेई वहाँ पर चिल्लाते हुए कहती है, इसका मतलब है कि सेंटस का जो एलेक्सर है जिसे खोजने के लिए सारे सेक्ट बुरी तरह से पागल हो चुके हैं और अपना दिमाग लगा रहे हैं, वो कोई और नहीं, क्या लिनके वो तुम हो? लुओ वेई के इस बात को कहने के बाद में वहाँ पर जितने भी लोग होते हैं वहाँ पर बुरी तरह चिल्लाने लगते हैं कि ये कैसे हो सकता है। वहाँ से सीन हमारा शिफ्ट हो जाता है और हमको वर्जिन सेक्ट का माउंटेन दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत ढेर सारे पहाड़ एक दूसरे से जुड़े होते हैं। और फिर हमारा सीन वर्जिन सेक्ट के अंदर आ जाता है जहाँ पर हमें एक मस्त बड़े बैलून वाली लल्लन टाप रापचिक गर्ल दिखाई जाती है और उसके बारे में बताया जाता है ये वर्जिन सेक्ट की हेड जियांग जिंग मेग है। और वो ब्यूटीफुल गर्ल बोलती है, इस बार आप पुराने घोस्ट की जिंदा लाशों को हटा दें और लॉन्ग जिंग ड्रैगन की एनर्जी को एक बार में कमजोर कर दें, तो मुझे लगता है कि आपने बहुत अच्छा काम किया है। वर्जिन सेक्ट की वो लेडी जियांग जिंग मेंग वो अपनी तीनों की तीनों अपने हीरो की हॉट लल्लन टॉप मस्त माल से बात कर रही होती है। सेक्ट लीडर की ये बात सुनने के बाद में जो लिंग जियांग होती है वो उनको ग्रीट करते हुए कहती है, सेक्ट की सेवा करना हमारे लिए बहुत सम्मान की बात है।
लिंग हियांग की बात सुनने के बाद में उनके सेट के अंदर जिन्यू सेक्ट के लीडर लिउ बोझाऊ अंदर आते हुए कहते हैं <laughs> जियांग सेक्ट के लीडर, आप अपने डिसाइपल की तारीफ करने में बहुत जल्दबाजी ना करें। मैंने लिंगवू के एसेट के बारे में पूछा और उसे हर जगह खोजा, लेकिन मुझे खोजने पर एक भी बाल ना मिला। आपके वर्जिन सेट को इस चीज के बारे में क्या हमें पूरी तरह से बताना नहीं चाहिए? जिन्हू सेक्ट लीडर की ये बात सुनने के बाद में जो वर्जिन सेक्ट की लीडर होती हैं वो वहाँ पे थोड़ा शॉक्ड हो जाती हैं। और दोस्तों हाँ, मैं भी वही देख रहा हूँ, ये सच में बिल्कुल लल्लन टाप है और सेक्ट लीडर बनने के लायक है क्योंकि इसने सबको फेल कर दिया। और वहाँ पर उनकी बात सुनने के बाद में जियांग जिंगमेंग उसे कहती है, सेक्ट लीडर लियू, संत के एलेक्सर की खोज हंड्रेड सेक्ट के ऑर्गेनाइज होने के द्वारा एक साथ की जाती है और सेंट के एलेक्सर को ना मिलने के लिए सिर्फ मेरे डिसाइपल को दोष देने का क्या फायदा। जैसे जियांग जिंगमेंग ने बोला होता है तभी हमें दिखाते हैं कल्चर मंत्री को कि दोस्तों मैं इसका नाम भूल गया हूँ तो इसलिए मैं इसके टाइटल को ही बोल देता हूँ। वो वहाँ पर गुस्साते हुए कहता है, फिर मैं लिंग हियांग के अपने साथी के साथ में सिर्फ ये नहीं पूछना चाहता कि वो हमें कैसे बताएगी कि उसने जो हमारा कॉन्टेक्ट है उसको क्यों तोड़ा और अपने सारे साथियों को ब्लैकमेल क्यों किया। कल्चर मंत्री की बात सुनने के बाद में लिंग हियांग को दिखाते हैं, वो वहाँ पर गुस्साते हुए खड़ी हो जाती है और कल्चर मंत्री की तरफ देखते हुए कहती है, आखिरकार हमारे पास टीम के साथियों का या कैसा ग्रुप है? आप होली कैपिटल में क्या कर रहे हैं? क्या आप अपने किंग सेट के साथ में एक दूसरे को मारने में व्यस्त नहीं हैं? लिंग हियांग की बात सुनने के बाद में सकुरा वहाँ पे हंसते हुए कहती है <laughs> हाँ ये तुमने सही कहा, मैंने सुना कि जिन्यू सेक्ट ने किंगमू सेक्ट के पूरे गेट को खत्म कर दिया है, तो अब वे किस तरह से कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं। सकुरा की बात सुनने के बाद में कल्चर मंत्री बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं, उनको पसीना आने लगता है और तभी वो घबराते हुए कहते हैं, वो ऐसा इसलिए है क्योंकि आपके किंगमुंग सेट का इरादा हमें मुसीबत में डालना था, ये सिर्फ होली एलेक्सर को ढूंढने के लिए हमारा जरूरी तरीका है। कल्चर मंत्री की बात सुनने के बाद में लिंग यांग को दिखाते हैं, वो वहाँ पर हंसते हुए कहती है, तो फिर हमें बताइए आपने जो वहाँ पर ढूंढा है उसमें आपने क्या पाया? कल्चर मंत्री जियान जिंग मेंग की तरफ देखकर बहुत ज्यादा ब्लेस करने लगता है और तभी वहाँ पर घबराते हुए कहता है, जब मैंने वहाँ पर सब जगह ढूंढा तो मुझे पता चला कि हम बस एक साजिश में शामिल हैं, किंगमू सेट को उस बेकार आदमी लिनके ने फंसाया था। कल्चर मंत्री की ये बात सुनने के बाद में दूसरे साइड में दिखाया जाता है हमको जो वर्जिन सेट की लेडीज होती हैं सारी की सारी वहाँ पे इकट्ठा हो जाती हैं और तभी जियान जिंग मेंग वहाँ पे हंसते हुए कहती है <laughs> सेक्ट लीडर लियो को पहले अपने बेटे को शिष्टाचार सिखाना चाहिए और फिर हमारे वर्जिन सेट पर आरोप लगाना चाहिए। कल्चर मंत्री की बात सुनने के बाद में जो उनके फादर होते हैं वो बहुत ज्यादा गुस्सा जाते हैं और तभी उसकी तरफ देखकर घूरते हुए कहते हैं, अरे ओ बेवकूफ, तूने सब खराब कर दिया। और जब वो ये चीज के बारे में कह ही रहे होते तभी दिखाते हैं उनमें से कोई एक लेडी आगे बढ़ के आ रही होती है और हमको पता चलता है वो हमारी लिंग यांग होती है और वो सेक्ट लीडर के सामने आने के बाद में उनको ग्रीट करते हुए कहती है, सेक्ट लीडर और आप सभी एल्डर को मैं कुछ बताना चाहती हूँ कि मैंने उस सेंट के आइटम के बारे में एक सुराग की जांच की है कि ये कोई साधारण वस्तु नहीं है बल्कि एक व्यक्ति है। लिंग हियांग की ये बात सुनने के बाद में वहाँ पर जितने भी लोग खड़े होते हैं सारे का सारे शॉक्ड होते हुए कहते हैं, क्या ये क्या बोल रही हो तुम? और तभी वहाँ पे ये सुनने के बाद में अफरा तफरी मच जाती है। फिर कोई चिल्ला के कहता है, क्या सेंट का ट्रेजर कोई व्यक्ति है? ऐसा नहीं हो सकता। लिंगमू सेट के जो लीडर होते हैं वो वहाँ पर चिल्लाते हुए गुस्से में कहते हैं, तुम बेवकूफ या इससे भी बहुत ज्यादा है। लिंगवो के फाउंडर के एक हजार साल बाद क्या कोई गोल्डन क्रो के ग्रेट सेंट लियांग द्वारा लिंगवो के लिए छोड़ा गया सबसे बड़ा ट्रेजर मम्मी थी? लिंगमो के सेक्ट लीडर की बात सुनने के बाद में लिंग यान वहाँ पर उसके ऊपर गुस्साते हुए कहती है, उस आदमी और मेरे बीच में लड़ाई के दौरान उसने golden crow great saint Liang के सोल का पता लगाया। क्या सेक्शन लीडर लियो को पता है कि इसका क्या मतलब है? लिंग यान की बात सुनने के बाद में जो लिंगमो सेक्ट के लीडर होते हैं वो वहाँ पर हंसते हुए कहते हैं, <laughs> आखिरकार तुम्हारा ये सब बताने का मतलब क्या है? जब वर्जिन सेट की लीडर लिंगमू सेट की लीडर की इस तरह की बात सुनती हैं तो उसकी तरफ देखकर घूरते हुए कहती हैं, पैट्रियार्क लियो की बुद्धि सच में बिल्कुल खराब हो चुकी है। क्या तुमने बहुत ढेर सारा गांजा मार लिया है जिस कारण से तुम्हारा दिमाग पूरी तरह भंड हो गया है? अरे यार, अगर तुम कुछ कहना चाहते हो तो बस कह दो ना। उसकी ये बात सुनने के बाद में जो सेक्ट लीडर लियो होते हैं वो वहाँ पे गुस्सा रहे होते हैं कि आखिरकार ये ऐसा कैसे कह सकती है मेरे लिए। उनके ये कहने के बाद में लिंग हियांग को दिखाया जाता है। वो अपने हीरो के बारे में सोचते हुए उन सबको बताती है, आपके इस डिसाइपल ने इन सब चीज की जांच करने के बाद में ये पता लगाया है कि वो व्यक्ति लिनके है जो कि ग्रेट सेंट का डिसाइपल है, और ग्रेट सेंट ने जो लिंगवो के लिए जो कुछ छोड़ा है वह कोई ट्रेजर नहीं है बल्कि एक वादा या मदद थी। अगर मैं आपको सही से बताऊं तो लिंगवो बहुत परेशानी में था, जिस कारण से ग्रेट सेंट का डिसाइपल वहाँ पे अपेयर हुआ। लिंग हियान की ये बात सुनने के बाद में जियांग लिंगमेंग बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है और तभी शॉक्ड होते हुए कहती है, तो ऐसी बात है, अब मुझे सब कुछ समझ में आ गया है। अरे बेवकूफ, जब साफ साफ बता दिया तो समझने में बचा क्या है, और मुझे लगता है गांजा मार के भंड तो ये चल रही है। फिर वहाँ पर कहती है, तो यही कारण है कि बहुत ढेर सारे सेट कई दशकों से बिना किसी सुराग के इस ट्रेजर की खोज कर रहे हैं। जो लिमू सेट के पैट्रियार्च होते हैं वो वहाँ पर गुस्साते हुए कहते हैं, अरे ये सब तुम्हारी बेफालतू की बातें हैं, ये तो बस तुम अंदाजा लगा रही हो। अगर कोई सेंट खजाना नहीं होता तो हमारा सेक्ट हेवन और अर्थ की इस आपदा से कैसे बच पाता? अगर तुम मुझसे पूछो इस बारे में तो मैं तुरंत होली कैपिटल को वहाँ पर विस्फोट से उड़ा दूंगा, जिस कारण से मेरे हाथों से एक छोटा सा मौका भी ना चूके। पैट्रियार्च लुओ की ये बात सुनने के बाद में जियांग जिंगमेंग को दिखाते हैं। वो वहाँ पे गुस्साते हुए अपनी पावर को वहाँ पे रिलीज करके चिल्ला के कहती है, जो कोई भी सबसे पहले परेशानी खड़ी करने की शुरुआत करने की साहस करता है वो हमारे वर्जिन सेट का सबसे बड़ा दुश्मन होगा। पैट्रियार्च जियांग जिंगमेंग की पावर के कारण जो पैट्रियार्च लुओ होते हैं वो दो कदम पीछे हो जाते हैं और पीछे जाकर अपने आप को संभालते हुए कहते हैं, <laughs> तुम, तुम पागल हो गई हो। लिंग हियांग के इतने अच्छे वर्क को देखने के बाद में, और मैं भी कुछ देख रहा हूँ दोस्तों, I think आप भी वही देख रहे होंगे। जियांग जिंगमेंग वहाँ पे हंसते हुए कहती है, बहुत बढ़िया, मैंने आपके लिए एक असली रिवॉर्ड तैयार किया है। क्या यूनर मेरे लिए उस सेंट के डिसाइपल से संपर्क कर सकती है और बातचीत करने के लिए मेरे वर्जिन सेट में ला सकती है? पैट्रियार्च जियांग जिंगमेंग की बात सुनने के बाद में जो लिंग हियांग होती है वो वहाँ पर अपने मन में इविल स्माइल देते हुए कहती है, <laughs> चलो ठीक है, अब सब कुछ खत्म हो गया।
और फिर सामने पैट्रियार्क से कहती है, सेक्ट लीडर को मैं वापस रिपोर्ट करती हूँ। वो व्यक्ति एक नंबर का ठरकी, कमीना और हवस का पुजारी बस सुंदरता को जानता है। मुझे सेट की सारी फीमेल डिसाइपल को ले जाने दीजिए और मैं उन्हें निश्चित रूप से आपके पास वापस ले आऊंगी। लिंग यान की बात सुनने के बाद में जो सेक्ट लीडर जियांग जिंगमेंग होती है वो वहाँ पे हंसते हुए कहती है <laughs> चलो ठीक है, मैं इस प्रॉब्लम को पूरी तरह से आप पर छोड़ रही हूँ। उन लोग की इस तरह की बातचीत को देखने के बाद में जो पैट्रियार्क लुओ होते हैं वो वहाँ पर बहुत ज्यादा गुस्सा रहे होते हैं कि इसकी इतनी हिम्मत, इसने मेरे ऊपर अटैक कर दिया। पैट्रियार्क लुओ को इतना गुस्से में देखकर जो कल्चर मंत्री होता है वो वहाँ पर घबराते हुए कहता है, फादर अब हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें सेंट के डिसाइपल को अपने सेक्ट में भी इनवाइट करना चाहिए? अपने बेटे की बात सुनने के बाद में जियांग जिंगमेंग का गुस्सा सारा का सारा उसके ऊपर उतारते हुए चिल्ला के कहता है, अरे बेवकूफ, मैं उसको इनवाइट करने के अलावा और क्या कर सकता हूँ? क्या मुझे पहले सेक्ट से लड़ना चाहिए और फिर संत की जगह पर हमला करना चाहिए? अपने फादर की ये बात सुनने के बाद में जो कल्चर मंत्री होते हैं वो थोड़ा घबरा जाते हैं और उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है और तभी वो उनसे कहते हैं, लेकिन हमारे जिन्नो सेक्ट में कोई भी फीमेल डिसाइपल नहीं है तो हम उन्हें कैसे बुलाएंगे? कल्चर मंत्री की बात सुनने के बाद में उसके फादर वहाँ पे मुड़ के वापस जाते हुए उससे कहते हैं, अरे बेवकूफ, मुझे तो लगता है तू मेरा बेटा ही नहीं है। आखिरकार तू इतना बेवकूफ कैसे हो सकता है? क्या तुम इस चीज के बिना कोई समाधान नहीं सोच सकते? अपने फादर की ये बात सुनने के बाद में कल्चर मंत्री वहाँ पर गुस्सा आ जाते हैं और फिर अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए अपने फादर से कहते हैं, फादर मुझे पता है कि मुझे क्या करना है, सब कुछ इस सेट का इस प्लान पर टिका हुआ है। और उसके ये कहने के साथ में वहां से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमारा सीन शिफ्ट होके लिंगवो पैलेस में आ जाता है, मतलब कि लिंगवो महल, जहाँ पर एम्परर लुओ वही थोड़ा घबराते हुए कहती हैं, लिन के क्या आपने सचमुच इसके बारे में सोचा है? क्योंकि उस संत की विरासत आप हैं, वे सारे सेक्ट निश्चित रूप से आप ही को देख रहे होंगे। इस समय आपको जाना चाहिए और शुरुआती रूप से उनकी तलाश करनी चाहिए। लुओ वेई की बात सुनने के बाद में लिन के वहाँ पर उसको समझाते हुए कहता है, इसमें कोई शक नहीं है कि कैपिटल में ड्रैगन की ऑरा कमजोर हो गई है। इस कारण से सेट के रिजेक्ट होने पर मुझे हमला करने की पहल करनी पड़ी और मैं इसे खत्म करने के बाद ही आपको प्रोटेक्ट कर सकता था। और ये कहने के बाद में अपने मन में सोच रहा होता है, अगर मैं ऐसा नहीं करता हूँ, अगर मैं ऐसा नहीं करता तो मैं कब इतनी ढेर सारी औरतों के अंदर से ये एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता हूँ यहाँ तुम्हारे साथ रहते, क्योंकि तू चुड़ैल मुझे किसी के पास भी नहीं आने देगी। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.